हेलो गाइस, welcome back, आप सभी का स्वागत है। साथियों, ABACUScloud data centre की आईडी को कैसे टॉप अप करना है, कैसे आपको Blocks बाय करने हैं, कैसे आपको terabyte बाय करने हैं खुद से, आज मैं आप लोगों को बिल्कुल लाइव दिखाने वाला हूं। तो वीडियो को आपने पूरा देखना है, बिल्कुल भी स्किप मत करना। और जिन दोस्तों ने एबाकस में रजिस्ट्रेशन नहीं किया, जिन्होंने अकाउंट नहीं बनाया, तो सामने दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर आप मुझे कॉल कीजिए और आपको मैं लिंक भेज दूंगा व्हाट्सएप पे, तो आप अपना अकाउंट बना लीजिएगा, ठीक है। तो चलते हैं। और सबसे पहले मैंने अपने आईडी को लॉगिन कर लिया है। जिन दोस्तों की आप आईडी एक्टिवेट करना चाहते हैं या फिर आप अपनी आईडी एक्टिवेट करना चाहते हो, आपने पहले लॉगिन कर लेनी है। जैसे मैं अपनी टीम की, आ, मेरी टीम एक पर्सन है, तो मैं उनकी आईडी को टॉपअप करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आपने लॉगिन कर लेना है। उसके बाद आपने करना क्या है, आपको सामने टॉपअप पे देखिए, आपको यहाँ पे थ्री लाइन दिखाई दी होगी, आपने यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद एक यहाँ पर काफ़ी ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। तो आपने क्या करना है, अपने नंबर चार पे जो परचेज का ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है, और उसके सामने प्लस का साइन है, यहाँ पर आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। परचेज भी आप जैसे क्लिक करते हो फिर दो ऑप्शन निकल के आएंगे, पहला परचेज रिक्वेस्ट है और दूसरा परचेज रिक्वेस्ट हिस्ट्री है। तो आपने परचेज रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करना है। आप जैसे ही परचेज रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करते हो तो नया पेज सामने निकल के आएगा आपके पास। तो आप सामने देख पा रहे होंगे सेलेक्ट टॉपअप, ठीक है, उसके नीचे एंटर वैल्यू, ठीक है। तो सेलेक्ट टॉपअप के सामने आप थोड़ा इसको इधर खिसकाएंगे ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे लिखा होगा सेलेक्ट प्रोडक्ट कोड, राइट। तो आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपके पैकेज आ जाएंगे, ठीक है, कि आप लीड कौन कितने Blocks बाय करना चाहते हो, एक Blocks, दो Blocks, पाँच Blocks, दस Blocks, ठीक है, जितने भी आप बाय करना चाहते हो। तो जैसे अभी टीम का एक, एक ब्लॉक से मैंने आईडी जो है टॉपअप करनी है, तो, तो आपने क्या करना है, एक Blocks के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये फ्रेश रिफ्रेश होगा और रिफ्रेश होते ही थोड़ा यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पर प्राइस ऑटोमेटिक शो हो जाएगा, ठीक है। जो भी terabyte का प्राइस होगा, जो भी Blocks का प्राइस होगा। अगर आप वहाँ पर दो Blocks बाय करते हो, मान लीजिए आप यहाँ पे बाय करते हो, मान लीजिए आप पाँच Blocks बाय करते हो, तो आप पाँच पे जैसे क्लिक करेंगे तो ये रिफ्रेश होगा और यहाँ पर आपका अमाउंट आ जाएगा, जो भी अमाउंट है लेटेस्ट, ठीक है। तो अभी मैं एक Blocks को बाय करूँगा तो मैं दोबारा से एक ब्लॉक को क्लिक कर लेता हूँ, तो ये रिफ्रेश होगा और यहाँ पर इसकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, जो भी वैल्यू होगी। उसके बाद आपने यहाँ पे I accept all the term, ठीक है, जो भी कंडीशन है कंपनी तो उसको उसको आपने एक्सेप्ट करना है। तो I accept all the term मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। फिर आपने साइड में थोड़ा यहाँ पे देखेंगे आप क्लिक टू एक्टिवेट, ठीक है। फिर आपने यहाँ पे क्लिक टू एक्टिवेट के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप जैसे क्लिक टू एक्टिवेट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पेमेंट का ऑप्शन निकल के आपका सामने आ जाएगा। आप देख पा रहे होंगे वेबसाइट है कंपनी की abacuscloud dot in, okay.
और यहाँ पर आपके पेमेंट ऑप्शन आ जाएंगे। आप, आप पेमेंट मोड कौन सा डालना चाहते हो, यानी कि किस पेमेंट से आप एक्टिवेट करना चाहते हो, किस पेमेंट मोड से आप पेमेंट डालना चाहते हो, ठीक है। जैसे क्रेडिट कार्ड है, डेबिट कार्ड है, यूपीआई है, है ना। तो अभी जैसे मैं फ़ोनपे से आईडी एक्टिवेट करूँगा तो आपने तीन नंबर ऑप्शन को आपने क्लिक कर देना, जैसे यूपीआई, ठीक है। तो यूपीआई पे आप जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही सामने आपको सिंबल दिखाई देंगे। आप सिंबल देख पा रहे होंगे, फ़ोनपे है, गूगल पे है, ठीक है, ए बी सी डी जो भी आप डालना चाहते हो, ठीक है, क्रेडिट यूपीआई है, अदर ऐप करना चाहो आप अदर ऐप भी कर सकते हो, ठीक है, जैसे अमेजोन वगैरह। तो मैं फ़ोनपे से पेमेंट डालने वाला हूँ, फ़ोनपे से ही मैं Blocks बाय करने जा रहा हूँ। तो आपने फ़ोनपे के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही नीचे पे का ऑप्शन आ जाएगा, आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, यहाँ पर अमाउंट आ गया। उसके बाद नीचे एक प्लेटफॉर्म चार्जेस है, जैसे वन थर्टी सिक्स है, ये पैकेज के हिसाब से अलग अलग कुछ भी हो सकता है। तो ये क्या है, ये कंपनी का चार्जेस नहीं है, ये जो है कम, ये थर्ड पोर्टर अपना चार्जेस लेता है, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि मैं चार्जेस ना दूं, ठीक है, आप चार्जेस से बचना चाहते हो तो मेरे पास कॉल कीजिए, मैं कंपनी का बारकोड और कंपनी का अकाउंट नंबर आपको व्हाट्सएप कर दूंगा। तो आपने वहां पर पेमेंट डालनी है और आप मैंने मेरे पास स्क्रीनशॉट भेज देना है और साथ में जो यूज़र आईडी आप एक्टिवेट कराना चाहते हो वो यूज़र आईडी आपने मेरे पास भेज देनी है, ठीक है। तो आप भेजेंगे तो आपकी आईडी एक्टिवेट हो जाएगी। जो भी पैकेज का प्राइस रहेगा आपने वो ही डालना है कंपनी के अकाउंट में, आपको एक्स्ट्रा पेमेंट डालने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करते हो PhonePe, Google Pay, credit card, debit card से, तो उन सभी का चार्जेस अलग-अलग रहता है और सबसे कम चार्जेस है फ़ोनपे, गूगल पे से, ठीक है। तो मैंने क्लिक कर दिया। अब मैं पे के ऊपर जैसे क्लिक करता हूँ, पे के ऊपर क्लिक करते ही से साइकिल घूमेगा, ठीक है, साइकिल घूमेगा तो ये आपको डायरेक्ट गूगल पे, फ़ोनपे पे लेके चले जाएगा, ठीक है। अब जैसे ही मैं पे के ऊपर क्लिक करता हूँ, पे पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, पे पे जैसे ही मैंने क्लिक किया, अब जैसे मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड डालूंगा, पासवर्ड डालते ही, ठीक है, आपने बैक नहीं करना, कुछ नहीं करना, सिर्फ पासवर्ड डाल के आपने क्लिक कर देना यहाँ से। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही विद इन सेकंड में ऑटोमेटिक ये रिफ्रेश होके आपको आपके पोर्टल पे लेके चला जाएगा। तो मैं फटाफट से पासवर्ड डाल देता हूँ, ठीक है। तो साथियों दे, आप देख पा रहे होंगे मेरी यहाँ से पेमेंट जो है कर चुकी है और मेरा जो terabyte है वो भी बाय हो चुका है, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ जो अभी terabyte जो मैंने बाय किया उसका ऑर्डर नंबर वगैरह सब कुछ वहाँ पर जनरेट हो चुका है। मैं भी आपको अब अपनी आईडी पे लेके चलता हूँ। तो ये तो फ़ोनपे से है जो मैंने आपको दिखाई कि जो मेरी पेमेंट कर चुकी है, राइट। साथियों आप सामने देख पा रहे होंगे, दोस्तों आप सामने देख पा रहे होंगे टोटल Blocks में एक terabyte आ गया, ठीक है, नीचे उनका अमाउंट आ गया। जो सामने अमाउंट है चौबीस तीन सौ नब्बे, ये जीएसटी कट करके है, ठीक है। अगर हम इसमें जीएसटी ऐड कर दें अठारह परसेंट तो टोटल अट्ठाईस सात सौ अस्सी जो अमाउंट है जो भी रहेगा वो आपका आ जाएगा, ठीक है, जो भी पैकेज के हिसाब से, ठीक है। अब मैं जाता हूँ थ्री लाइन पे हमने क्लिक किया, अब मैं जाता हूँ Purchase डिटेल, ठीक है, Purchase डिटेल के ऊपर मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। आप सामने देख पा रहे होंगे, ठीक है, ऑर्डर नंबर मेरा आ चुका है, ऑर्डर आईडी नंबर मेरा अमाउंट आ चुका है टोटल, ठीक है, जो भी है, जो चार्जेस एक्स्ट्रा वो शो नहीं करेगा, जो terabyte का प्राइस है सिर्फ वही शो करेगा, ठीक है। ये डेट रही, इस वक्त मैंने यानी कि Purchase किया था, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर पेंडिंग का ऑप्शन स्टेटस है, ये लाइव हो जाएगा, ठीक है। पेंडिंग स्टेटस जब अपनी केवाईसी वगैरह होगी तो यहाँ पे सक्सेस हो जाएगा, सक्सेस, ठीक है। बिल यहाँ पर जनरेट हो गया अपना, ठीक है। आप चाहो बिल को आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। एग्रीमेंट आपका यहाँ पे बन जाएगा। तो एग्रीमेंट डाउनलोड करने से पहले आपने अपनी केवाईसी कर लेनी है, क्योंकि जब आप केवाईसी करते हो तो आपकी प्रॉपर डिटेल एग्रीमेंट के अंदर ऑटोमेटिक एआई के द्वारा फिल हो जाती है और आप एग्रीमेंट को निकाल कर रख सकते हो अपनी पीडीएफ कॉपी, और साथ में अगर किसी को दिखाना चाहो तो आप उनको भी दिखा सकते हो, ठीक है। तो थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से परचेज डिटेल से आपने यानी कि आपकी डिटेल निकलेगी जो आपने terabyte बाय की है। साथियों आप यहाँ पर मल्टीपल terabyte भी बाय कर सकते हो। मान लीजिए आपने अभी एक TB बाय करा, एक Blocks बाय करा, आप चाहते हो दो दिन बाद मैं पाँच Blocks और बाय करूँ तो आप दोबारा से ऐसे ही Blocks बाय कर सकते हो। और सर्विस चार्ज से बचने के लिए जो एक्स्ट्रा थर्ड प्लेटफॉर्म का जो चार्जेस लग रहा है उससे बचने के लिए आप मेरे पास व्हाट्सअप कीजिए, मैं आपको कंपनी की डिटेल भेज दूंगा, अकाउंट नंबर या फिर बारकोड वगैरह। आप उस पर जैसे ही पेमेंट डालेंगे आपको उतनी ही पेमेंट डालनी है जो प्राइस एक्चुअल होगा Blocks का, ठीक है। तो आप सर्विस चार्ज से एक्स्ट्रा चार्जेस देने से आप बच जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपने केवाईसी कर लेनी है। केवाईसी के लिए आपने थ्री लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पर एक केवाईसी का ऑप्शन, आप केवाईसी के ऊपर यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक करते ही यहाँ पर देखो वेरिफिकेशन वगैरह है, ठीक है। तो ये जो प्रॉपर केवाईसी कैसे करते हो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में डाल दूंगा। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो इंपॉर्टेंट अपडेट होते हो मैं यूट्यूब पे डाल देता हूँ, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में डालूंगा कैसे केवाईसी करते हैं प्रॉपर मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, बाय बाय। और जुड़ने के लिए abacus cloud data centre में ज्वाइनिंग के लिए आप मेरे पास कॉल कीजिए सामने दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर साथियों। और ठीक है, आपको पूरी सपोर्ट मिलेगी। अपना ख्याल रखिए, टेक्नोलॉजी का ज़माना है और ये जो datacenter है भारत का सबसे बड़ा datacenter कंपनी बना रही है। और एक ऑप्शन है आप सभी के पास कि आप Blocks बाय करके कंपनी को रेंट के लिए अगर आप लीज बैक करते हो तो कंपनी आपको 10 साल तक उसका रेंट इनकम देती है, ठीक है। ये कोई इन्वेस्टमेंट या कोई एमएलएम कंपनी नहीं है, आप नोट कीजिए। कंपनी का एक प्रोडक्ट है terabyte Blocks, कंपनी उसको सेल कर रही है जिसका आपको बाकायदा बिल मिलेगा, इनवॉइस मिलेगा। फिर आपकी मर्जी है, आप उसको अपने घर में इस्तेमाल करना चाहते हो, अपना डेटा स्टोरेज करना चाहते हो, या फिर आप कंपनी को वापस रिटर्न करके आप मंथली रेंट लेना चाहते हो, डिपेंड यू, ठीक है। तो अपना ख्याल रखिए और सामने दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल कीजिए और आपको प्रॉपर जानकारी मैं बता दूंगा। धन्यवाद।